Uh, very very good evening to everyone. So this is a course for UPSC CSE examination guys, and you are at a very very innovative platform that is Unacademy. Unacademy में आपका स्वागत है, इंडियाज लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म। और आज की क्लास कुछ खास होने वाली है, कुछ स्पेशल होने वाली है, राइट। और आज की क्लास के अंदर मैं आपको बता दूं, current affairs का हम स्टार्ट कर रहे हैं। This is the first lecture of the current affairs series that is going to be very very helpful. 1.5 year के current affairs हम यहाँ पर कवर करने वाले हैं एंड जैन 2021 से लेकर मई 2022 तक, जैसे अपन ने पिछले साल current affairs कवर करा था वैसे हम इसके अंदर current affairs कवर करने वाले हैं, right. But before start kindly let me know that I am audible और not. Just give me thumbs up so that we can start the lecture everyone. And इसके अंदर, इस current affairs के लेक्चर के अंदर, बिलीव मी और नॉट कि each and everything that is related to the current affairs, UPSC CSE के current affairs हैं prelims 2022 के लिए, सारे के सारे मैं यहाँ पर कवर करने की कोशिश करूंगा और मल्टीपल डायमेंशन में आपको यहाँ पर इसके अंदर पढ़ाने की कोशिश करूंगा, right. So before start, first of all I want to let you know that कि अभी तक वन ईयर का जो सब्सक्रिप्शन ले रहे थे आप, optional subscription plus GS UPSC GS combo subscription, वो 55,000 समथिंग का था, 55,523 का था। जब आप कोड यूज करते हैं तो आपको 55,523 का ये मिल रहा था। बट आज और कल के लिए that is ये एक्सटेंड हो चुका है, 1 से 3 के लिए था, बट because बहुत ऑसम रेस्पॉन्स आया था, फोर्थ और फिफ्थ जनवरी तक के लिए इसको एक्सटेंड कर दिया है। 22% डिस्काउंट आपको मिल रहा है और कॉम्बो सब्सक्रिप्शन में आप देख सकते हैं 48,120 रुपीज का कॉम्बो आपको मिल रहा है, जिसके अंदर prelims, mains as well as CSAT, as well as your optional subject, as well as test series for the prelims, mains, CSAT, as well as test series for the optional subject, plus इसके साथ साथ बहुत सारी चीजें जैसे कि आप देख सकते हैं notes will also be provided by the Unacademy educators. ये सारी चीजें आपको यहाँ पर प्रोवाइड की जाएंगी अनअकैडमी पे। अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं प्लस कॉम्बो सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो each and everything that is related to the UPSC CSE, whether it is your optional, whether it is your GS mains, whether it is essay writing, everything will be covered by the Unacademy educator in utter detail. यहाँ पे 100 प्लस टॉप एजुकेटर्स आपको पढ़ाने आते हैं जो डिफरेंट डिफरेंट डायमेंशन में आपको पढ़ाने की कोशिश करते हैं, राइट। इसी तरह से अनअकैडमी UPSC CSE कॉम्बैट भी यहाँ पर कंपटीशन करवाता है, जिससे कि आप अपना क्या करेंगे, जो कि रिसेंट सिलेबस है उसके बेसिस पे आप प्रिपरेशन करिए और अनअकैडमी आपसे क्वेश्चंस पूछेगा। 60 मिनट्स के अंदर 56 क्वेश्चंस will be there. ये 11 बजे हर, अगर आप देखेंगे संडे को 11 बजे ये सेशन होता है, राइट। तो इस बार नेक्स्ट संडे को भी आप ये सेशन देख सकते हैं। इसी तरह से अनअकैडमी के अंदर एक आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन है। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन का मतलब क्या है कि आइकॉनिक मीन्स की एक इनोवेशन अनअकैडमी ने करा है, क्यों ना कोचिंग को पर्सनलाइज किया जाए, मतलब कि आपको पर्सनल ट्यूटर्स अनअकैडमी प्रोवाइड कर देगा, पर्सनल मेंटर्स आपको प्रोवाइड किए जाएंगे जो 24/7 आवर्स आपके साथ रहेंगे, ठीक है। और ये जो होगा प्लस सब्सक्रिप्शन के सारे बेनिफिट्स के अंदर आपको मिलेंगे, प्लस एक अलग से team of mentors will be there to guide you, right. यहाँ पे आप लाइव मेंटरिंग देख सकते हैं, स्टडी प्लानर, और यहाँ पर देख सकते हैं कि जो आप ओपन हाउस देख सकते हैं एजुकेटर्स के साथ, वन टू वन आपका एजुकेशन यहाँ पर मिल जाएगा। जैसे अपन बचपन में ट्यूटर्स होते थे अपने लिए, राइट, कि पर्सनल ट्यूटर्स होते थे, वैसे अनअकैडमी यहाँ पर प्रोवाइड कर रहे हैं पर्सनल मेंटर्स। सारे एजुकेटर्स जो होंगे वो प्लस वाले होंगे, प्लस यहाँ पर एक अलग से टीम होगी मेंटर्स की जो आपको गाइड करेगी। ये आप यहाँ पे सब्सक्रिप्शन की चार्ज शीट देख सकते हैं, this is plus subscription charge sheet and this is iconic subscription charge sheet. पर मैं आपको कहूँगा कोई भी अगर प्लस सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं तो देखिए अभी फीस में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, अभी फोर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ आपको पे करना है, ठीक है, और फोर्टी एट थाउजेंड के अंदर आपको कॉम्बो भी मिल रहा है, राइट। तो आप ये देखें कि आप प्लस सब्सक्रिप्शन की जगह कॉम्बो के ऊपर जाएं जिसके अंदर फोर्टी एट थाउजेंड रुपीज़, ये सिर्फ फोर्टी एट थाउजेंड रुपीज़ जो प्राइस है ये दो दिन के लिए ही है, that is fourth and fifth, right. चलिए let's start. Unacademy का सब्सक्रिप्शन जो है ऑप्शन सब्सक्रिप्शन भी आप ले सकते हैं, राइट। और इसी तरह से free test series also provided by Unacademy, Unacademy भी यहाँ पर फ्री टेस्ट सीरीज प्रोवाइड करता है, है ना। आज चलो ये सब चीजें अनअकैडमी के बारे में। अभी मेरे जो कोर्सेज हैं अनअकैडमी पे वो मैं आपको बता देता हूँ। फंडामेंटल सीरीज चल रही है, सिक्स थर्टी पी एम पर ये सीरीज होती है एंड ट्वेल्व पी एम पर ये सीरीज होती है, ठीक है। दो NCERT में आपको अभी पढ़ा रहा हूँ जिससे कि आपके स्टैटिक पोर्शन कवर रहे। और इसके अंदर हम देखेंगे जो Geography की NCERT है, Geography की NCERT है वो मैं आपको पढ़ाता हूँ ट्वेल्व पी एम पर स्पेशल क्लासेस के अंदर, ठीक है। स्पेशल क्लासेस के अंदर सेवन्थ क्लास की NCERT का डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा। इसके अलावा मैं आपको देखते हैं, देखिए इकोनॉमिक्स की NCERT पढ़ा रहा हूँ सिक्स थर्टी पी एम पर यूट्यूब पर, राइट। इसी तरह से मैं Geography की NCERT जो सेवन्थ क्लास की NCERT अपन ने कंप्लीट कर दिए उसके question answer sessions will also be there, ठीक है। वो कल होगा आठ बजे, ठीक है। वो अनअकैडमी की प्लस अनअकैडमी की जो क्लासेस होंगी उसके अंदर स्पेशल क्लासेस में होगा। उसका डिस्क्रिप्शन में एक बार आप देखें सभी और मुझे बताएं प्लीज डिस्क्रिप्शन में देखने के लिए, देखने के बाद कि वो लिंक है कि नहीं है। और वो NCERT का एमसीक्यूज हम उसके अंदर सॉल्व कर रहे हैं, NCERT थ्रू एमसीक्यूज, इस तरह की क्लासेस हम चलती हैं। Daily classes for geography NCERT बारह बजे ये हो रही है। इन क्लासेस को जरूर देखें, this will improve your static portion, ठीक है। स्टैटिक पोर्शन और फंडामेंटल्स आपके कवर करेंगे। इसी तरह से प्लस कोर्सेज के अंदर आप देखेंगे मेरे international relation course, ethics integrity and aptitude, ये अभी चल रहा है कोर्स। इकोनॉमिक्स मैंने पढ़ा दी है, मॉडर्न हिस्ट्री में पढ़ाने वाला हूँ। तो ये इस तरह के डिफरेंट डिफरेंट डायमेंशंस में आप कोर्सेज देख सकते हैं, राइट। चलिए तो let's start with this one. This is chapter number one. Chapter number one में अपन इसके अंदर पढ़ेंगे और लेसन नंबर वन जिसके अंदर हम current affairs देख रहे हैं 1.5 ईयर्स के, ठीक है। और ये बच्चों देखो मैंने बहुत डिटेल के अंदर मैं आपको पढ़ाऊंगा जैसे आपको पता है। और अपन यहाँ पर क्या करेंगे, सारे के सारी मैगजीन्स, सारे के सारी गवर्नमेंट वेबसाइट, सब कुछ इसके अंदर कवर करेंगे, ठीक है। This is important. Third important thing is that कि इसके बाहर आपको सिर्फ स्पोर्ट्स की न्यूज़ आप पढ़ लेना, वो मैं आपको नहीं पढ़ाऊंगा, उसके अलावा सब कुछ मैं इसके अंदर आपको पढ़ाऊंगा, right. I hope this is clear. तो देखिए सोर्सेज जो मैंने यूज करे हैं बहुत ही government website, PIB, Indian Express, the Hindu, various magazines, ये सब चीज़ें हमने यूज़ करी हैं। जैसे मैगजीन्स, जैसे आप देखेंगे डाउन टू अर्थ एक इंपॉर्टेंट मैगजीन होती है जिसके अंदर एनवायरनमेंट के current affairs अपन को मिल जाते हैं। इसी तरह से योजना, कुरुक्षेत्र और बहुत सारी मैगजीन्स इसके अंदर कवर की गई है, राइट। तो डिफरेंट डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस की मैगजीन भी इसके अंदर कवर करी गई है जिससे आपको मल्टीपल डायमेंशन के अंदर चीज़ें समझ में आ जाए, राइट।
चलिए दूसरा इंपॉर्टेंट चीज ये है कि इसको पढ़ने के कुछ तरीके हैं, कुछ रूल सेट करें मैंने। एक तो इसका डेली अपन जो क्लासेस चलेंगी, ठीक है। First of all this is very very important कि डेली क्लासेस आपको यहाँ पर चलेंगी, राइट, डेली क्लासेस, ठीक है। डेली क्लासेस चलेंगी मतलब कि हर क्लास एक घंटे की होगी, जिसमें दस टॉपिक तक, नौ दस टॉपिक इसके अंदर कवर कर लेंगे अपन, ठीक है। Second important thing is that one कि इसके ऊपर क्विजेस भी होंगी, ऑब्वियसली बिना क्विज के आप कैसे करेंगे, ठीक है। थर्ड इंपॉर्टेंट कि हम यहाँ पे कुछ टिप्स और ट्रिक्स यूज करने वाले हैं, ठीक है। तो जो भी बच्चे सीरियस गाइज है ना, वो यहाँ पर ना आए, टिप्स और ट्रिक्स बहुत ही वाहियात टिप्स और ट्रिक्स अपन यूज करेंगे इसके अंदर, ठीक है, मल्टीपल डायमेंशन के अंदर, राइट। चौथी इंपॉर्टेंट चीज, ठीक है, पीडीएफ आपको डेली मिलेगी, राइट, डेली पीडीएफ मिलेगी। पिछली बार ऐसा हुआ था कि पीडीएफ में बहुत मिसमैच हो गया था, जिसके कारण बहुत सारी समस्याएं आपको झेलनी पड़ी थी। इस बार ये समस्याएं नहीं झेलनी पड़ेंगी, daily PDF I will provide to you, right, this is clear. आपको क्या करना है, you have to revise revise and revise again, ठीक है। तो आपको रिवीजन करना है, रिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको मैं पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा और क्विज सेशंस जो होंगे, क्विज सेशंस कमिंग सेशंस के अंदर जो क्विज सेशंस होंगे स्पेशल क्लासेस के अंदर, वो सबको अटेंड करना है बच्चों। ये सब चीजें कर लीजिए, अपन 1.5 ईयर के current affairs मैं आपको पूरा का पूरा इसके अंदर पढ़ा दूंगा, ठीक है। चलिए तो पहले हम देख लेते हैं आज के टॉपिक्स क्या हैं। ये टॉपिक्स हैं आज के, ठीक है। अगर हम देखें इतने सारे टॉपिक्स आज हमको पढ़ने हैं, 45 मिनट्स के अंदर मैं ये सारे टॉपिक्स आपको रटवा दूंगा, आपको अच्छे से समझा दूंगा, राइट। अच्छा, सबसे पहले हम क्या करेंगे कि जो पीछे के current affairs हैं उन सबसे सब जल्दी जल्दी कवर कर लेंगे। फिर ये जनवरी और फरवरी, मार्च, अप्रैल, ठीक है, इनके current affairs मैं आपको बाद में पढ़ाऊंगा, क्योंकि रिसेंट current affairs बाद में पढ़ेंगे तो आपको ज़्यादा याद रहेगा, राइट। तो I hope this is clear to everyone. यहाँ से अपन स्टार्ट करते हैं अपने क्लास को। Just give me thumbs up so that I can, it will motivate me also, ठीक है। जब आपका रिएक्शन अच्छा रहता है, ठीक है, आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। Please like this video as much as possible, जिससे कि मैं भी आपको अच्छे से पूरे मन से पढ़ा पाऊँ और पूरी ये सीरीज अपन कंप्लीट कर पाए, राइट। चलिए let's start with the first first topic, that is Senegalo Mauritanian aquifer basin. देखिए अभी बहुत बड़ी चीज हुई है, चार वेस्ट अफ्रीकन कंट्रीज है ना, चार वेस्ट अफ्रीकन कंट्रीज हैं, उन्होंने कहा है कि भाई हम ये जो एक्यूफायर, एक्यूफायर का मतलब समझते हैं जिसके अंदर बहुत सारा पानी है, ठीक है, इस बेसिन के ऊपर हम मिल बांट के काम कर लेंगे, हम कॉपरेशन करके काम कर लेंगे, हम लड़ाई वड़ाई नहीं करेंगे, इसके ऊपर मिल बांट कर काम कर लेंगे। तो ये चार कंट्रीज कौन सी है ये आपको ध्यान में रखना होगा। इस चार, चार कंट्री को नॉर्थ से साउथ में किस तरह से अरेंज करना है वो आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है, दिस इज इंपॉर्टेंट. चलिए तो let's start with this one. Four West African country जिसका नाम है गैम्बिया, गुनिया बिसाऊ और मॉरिटेनिया और सेनेगल। ये जो चार कंट्री है सेनेगल, ये चार कंट्री जो है एक एक्यूफायर, एक्यूफायर मतलब जिसमें बहुत सारा पानी है। अगर आप देखेंगे ये एक एक्यूफायर है, ये है ना, ये पूरा एक एक्यूफायर है जिसके अंदर बहुत सारा पानी है। अगर आप देखेंगे बहुत सारा पानी है इसके अंदर। और चार कंट्रीज ने गैम्बिया, याद रखें पूरी बिल्कुल अच्छी तरह से, गैम्बिया है ना, गुएना, मॉरिटेनिया, ठीक है, मॉरिटेनियन जो कंट्री है, ठीक है, मॉरिटेनिया और सेनेगल, ये चार कंट्रीज हैं जिन्होंने क्या करा है, जिन्होंने इस इसके ऊपर क्या करा है, इसके ऊपर एक कॉपरेशन का एग्रीमेंट साइन कर लिया कि भाई हम सब मिल बांट कर इसके अंदर क्या करेंगे, इसके अंदर हम मिल बांट कर पानी का यूज करेंगे। एक एक्यूफायर है, एक्यूफायर मतलब जिसके अंदर बहुत सारा पानी है, राइट। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है because इसके ऊपर कंफ्लिक्ट हो सकता था, कंफ्लिक्ट ना होकर पीस कॉपरेशन के थ्रू ये हुआ। अब हमको क्या करना है, ये चार जो कंट्रीज हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट हो गई, सेनेगल, ठीक है, मॉरिटेनियन, और यहां पर देखेंगे अपन दिस इज दिस कंट्री, ये अगर आपको दिख रहा है दिस इज गैम्बिया, ठीक है, ये कंट्री जो है दैट इज गैम्बिया, ठीक है, और लास्ट की कंट्री है दैट इज गुएना, ठीक है, अगर आप नीचे देखेंगे तो that is known as what Guyana country, इसके अंदर आपको दिखेगी, राइट। तो मॉरिटेनियन और दूसरा है सेनेगल, तीसरा है गैम्बिया और गुनियन, ठीक है। अब सर इसको कैसे याद करें, ऐसे पूछा जा सकता है नॉर्थ से साउथ में अरेंज करो, मैं तो पूछूंगा भाई इस बार क्यों इसके अंदर एक क्वेश्चन आएगा, तो कैसे करोगे, देखो एम, ये नाम तो याद हो जाएंगे, मॉरिटेनियन, सेनेगल, ठीक है, और हम कह रहे हैं गैम्बिया, और चौथा जो है दैट इज गुइनिया। तो ये समझो कि एक आ, क्या था कि एक गेम था, गेम था, एक गर्ल उसको खेल रही थी, एक गेम है, वो गेम क्या है, पानी वाला गेम है, एक्यूफायर वाला गेम है, ठीक है, एक्यूफायर वाला गेम, देखो अभी याद कर रहे थे उनको, एक गर्ल उसको खेल रही थी, गेम गेम है, तो गैम्बिया से याद करोगे, गर्ल से याद करोगे सेनेगल, है ना, सेनेगल, सेनेगल ये है। और उस गेम में ये था कि जैसे पानी बरसेगा ना तो मोर नाचेगा, मोर, are you getting this one, तो गैम्बिया हो जाएगा, है ना, सेनेगल हो जाएगा, गर्ल से याद हो जाएगा सेनेगल, मॉरिटेनिया किससे याद होगा, मोर नाचेगा मोर, ठीक है, इस तरह से आप याद कर लेंगे। और अगर आप देखेंगे नॉर्थ से साउथ में कैसे करें सर याद, ये कंट्रीज के नाम तो याद हो गए, और तीसरा जो है, है ना, तीसरा जो है गुइना, राइट, तो उसको था मोर नाच रहा था और गाना चल रहा था उधर, ठीक है। एक गेम था जिसके अंदर एक गर्ल था, उसको बहुत सारा पानी लेकर आना था, है ना, मोर नाच रहा है और क्या चल रहा है, गाना भी बज रहा है, गुइना, राइट। ये चार कंट्रीज याद हो गई। अब इस चार कंट्रीज को कैसे सीरीज में याद करोगे, देखो नॉर्थ से साउथ के अंदर कैसे याद करोगे, मैं बहुत ही वियर्ड ट्रिक्स इसके अंदर यूज कर रहा हूँ, हो सकता है आपके लिए बहुत अच्छी तरह काम आए। एमएसजी मूवी देखी थी, एमएसजी, तो एमएसजी मूवी के अंदर M S messenger of God, ठीक है, ये तो एमएसजी से आप याद कर सकते हैं, मॉरिटेनिया, सेनेगल, और यहाँ पर देख सकते हैं गैम्बिया और गुइना, ठीक है। I hope this is clear to everyone, ये सबको याद हो जाएगा। एक एक्यूफायर है जिसके ऊपर काम, जिसके ऊपर क्या है, इन लोगों ने मिल बांट कर पानी ये ले रहे हैं, और ये चार कंट्री हैं, चार कंट्री के मैंने आपको या, नाम याद करा दिए। I hope this is clear to everyone, right. Sir this video will be available after this session, I am not confirm about this one, हो सकता है कि ये वीडियो uh, नहीं रहे, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे वीडियो प्राइवेट कर देते हैं अकेडमी, तो I I am not confirm about this one, right, I am not sure about this one. So they have agreed to establish a legal and institutional framework. क्या करा इन चार कंट्रीज ने, क्या करा इन चार कंट्री ने कहा कि हम एक लीगल और इंस्टीट्यूशनल फ्रेमवर्क बनाएंगे for cooperation on SMAB. SMAB मतलब सेनेगल, सेनेगल के बाद मॉरिटेनियन, और अगर हम देखेंगे एक्यूफायर बेसिन, इनके ऊपर हमने क्या करा है, एक लीगल फ्रेमवर्क बनाएंगे, इस तरह से इन कंट्रीज ने इसमें कहा है। This would be first such mechanism in the West Africa. West Africa देखो कितनी बड़ी बात है कि पहला ऐसा मैकेनिज्म हो रहा है वेस्ट अफ्रीका के अंदर, राइट। तो मैंने आपको बता दिया ये जो है सिनेगलो मॉरिटेनियन एक्यूफायर बेसिन जो है बहुत बड़ा एक लार्जेस्ट बेसिन है in Atlantic margin of the north west Africa, having an area of three lakh fifty thousand square kilometre, right. तो this is how you have to understand, this is how you have to read this news, ठीक है। सेकंड जो न्यूज है that is important, seventh Indian Ocean naval symposium, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसके अंदर आप देख रहे हैं कि फ्रांस के अंदर ये हो रहा है, राइट, ये फ्रांस के अंदर हुआ है और ये सेवेंथ हुआ है अभी, right. Seventh Indian Ocean naval symposium हुआ है फ्रांस के अंदर। और दिस इज इंपॉर्टेंट बिकॉज ये क्या है, ये एक वॉलेंट्री, वॉलेंट्री ऑर्गेनाइजेशन है। वॉलेंट्री ऑर्गेनाइजेशन मतलब एक इनिशिएटिव है जिसके अंदर जो भी लिटोरल स्टेट है, इंडियन ओशन की जो भी लिटोरल स्टेट है, वो आपस में कॉपरेशन कर रहे हैं, किस लिए कि उनकी रीजनल सिक्योरिटी जो है वो बढ़ जाए, राइट। तो अगर हम इंडियन ओशन का रीजन देखेंगे, अगर हम यहाँ पर मैप में देखें इसके अंदर, तो दिस आर द कंट्रीज, ये जो लिटोरल स्टेट्स हैं, ठीक है, लिटोरल स्टेट्स जो हैं, this are the countries which are the members of IONS, Indian naval, Indian Ocean Naval Symposium. Is this clear to everyone? Is this clear to everyone? Just give me thumbs up, everything is clear. तो यहाँ पे देखो अभी क्या है, recently seventh edition of the Indian Ocean Naval Symposium was hosted by the French Navy at Reunion Island. आप ये कहेंगे सर फ्रांस का क्या काम है? फ्रांस का ये काम है कि यहाँ पे एक रीयूनियन आइलैंड है, वो क्या है, वो फ्रांस का है, ठीक है। रीयूनियन आइलैंड जो है वो फ्रांस का है, दैट्स वाई फ्रांस को भी लिटोरल स्टेट माना गया इंडियन ओशन का। और यहाँ पर आप देखेंगे इंडियन ओशन के जो भी लिटोरल स्टेट्स हैं, ठीक है, लिटोरल स्टेट्स हैं, यहाँ पर मैरीटाइम कॉपरेशन को बढ़ाने के लिए और रीजनल सिक्योरिटी को बढ़ाने के लिए एक वॉलेंट्री और इंक्लूसिव इनिशिएटिव है, राइट, जिससे कि सारी जो नेवीज होंगी, ठीक है, इंडियन ओशन रीजन्स की सारी नेवी होगी वो एक साथ आएगी। अच्छा, ये पूछा जाए कि भाई ये इवेंट कब होता है, तो भाई ये दो साल में एक बार होता है ये, ठीक है, बाइनियल है, बाइनियल इवेंट, ठीक है, it is a biennial event, ये आपको इसके अंदर याद रखना होगा, राइट। चलिए आगे हम चलते हैं इसके अंदर। तो हम ये समझ रहे हैं इंडियन ओशन नेवल सिंपोजियम क्या है, ठीक है, ये हमने समझा, ठीक है। और France assume the chairmanship in the June 2021 for a two year tenure. दो साल के लिए फ्रांस ने इसके अंदर, आ, दो साल के टेन्योर के लिए फ्रांस ने इसमें क्या है, चेयरमैनशिप देखी गई है, राइट। ये इसकी कंट्रीज हैं, ये मेंबर कंट्रीज हैं। अगर आपको देखना हो तो ये याद करना है, आपको रटना है, बिकॉज पिछली बार जी ट्वेंटी पे पूछा गया था क्वेश्चन, जी ट्वेंटी के ऊपर, इस बार हो सकता है ये पूछा जाए आई ओ एन एस के अंदर कौन कौन सी कंट्री है। और आप बिल्कुल ध्यान रखें, India is the founding member of I O N S, ठीक है, ये आपको इसके अंदर याद रखना है। तो हम देखेंगे चेयरमैनशिप अगर हम देखे जाए तो इंडिया को भी दो साल के लिए चेयरमैनशिप मिली थी और बहुत पहले मिल गई थी, 2008 के अंदर मिल गई थी, राइट। और इसके अंदर देखेंगे एट ऑब्जर्वर स्टेट्स हैं, एट ऑब्जर्वर स्टेट्स के नाम पूछे तो नहीं जाते, पर ये याद रखना कि आप कि चाइना इसके अंदर नहीं है, ठीक है, इंडियन ओशन नेवी सिंपोजियम के अंदर चाइना नहीं है, ये आपको याद रखना है, राइट। बट चाइना इसका ऑब्जर्वर स्टेट है, ये आपको इसके अंदर कम से कम इतना तो याद रखें, ठीक है।
चलिए आगे हम चलते हैं इसके अंदर। मेंबर्स क्या है? IONS includes 24 members nation that touch और lie within the Indian Ocean region, जो इंडियन ओशन रीजन के अंदर रहते हैं। ऐसे 24 मेंबर स्टेट्स, मेंबर नेशंस जो होते हैं इसके अंदर हैं। इन सबके मैंने आपको नाम बता दिए, ये नेम है, ये एक बार पढ़ लें सब। देखिए पाकिस्तान भी है, दिस इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट, ये पाकिस्तान भी इंडियन ओशन नेवल सिंपोजियम का क्या है, मेंबर है, इंडिया भी मेंबर है और चाइना मेंबर नहीं है, ये आप देख लें बिकॉज इसमें कंफ्यूजन हो सकता है, राइट। चलिए आगे हम बढ़ते हैं इसके अंदर। हाँ, नेक्स्ट जो आपका टॉपिक है that is very important topic, that is national multi dimensional poverty index, ठीक है। मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स आपने पढ़ा होगा, ठीक है, जो कि यूएनडीपी निकालता है, यूएनडीपी, बट ये क्या है, national multi dimensional poverty index. और ये कौन निकालता है? ये निकालता है अपना नीति आयोग, हमारा नीति आयोग, ठीक है। तो पहले हम देखेंगे कि जो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स है वो तो निकालता है यूएनडीपी, ठीक है, पर हमने कहा कि भाई हम यूएनडीपी है ना, हमने कहा कि हम इस पर भरोसा नहीं करते, हम national multi dimensional poverty index निकालेंगे, हमें नेशन का ऐसा नहीं है भरोसा नहीं करते, हमने इसके साथ मिलकर ही ये निकाला है, जिसका नाम है क्या, national multi dimensional poverty index. अब इस नाम को समझ लेते हैं एक बार। मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी का मतलब क्या होता है कि पॉवर्टी एक चीज से नहीं होती है ना। आप ऐसा नहीं कह सकते कि भाई तुम्हारे पास घर में पीने के लिए पानी नहीं है, पानी नहीं है तो तुम पुअर हो, राइट, इस तरह से नहीं कह सकते। आपको मल्टी डायमेंशनल चीज़ों को कवर करना हो सकता है, पानी नहीं हो पर हो सकता है उसके पास कार हो, ठीक है, हो सकता है कि इस तरह की चीज़ें हो कि भाई रहने के लिए घर हो, राइट। तो मल्टी डायमेंशनली आपको देखना पड़ेगा पॉवर्टी को। पॉवर्टी को एक डायमेंशन से आप नहीं देख सकते भाई तुम्हारे पास कार नहीं है तो तुम गरीब हो, तुम्हारे पास कार है तो तुम अमीर हो, ऐसा नहीं हो सकता। मल्टी डायमेंशनली आपको पॉवर्टी को देखनी पड़ेगी, पॉवर्टी एक ऐसी चीज़ है। Is this clear? तो देखो नीति आयोग जो है national multi dimensional poverty index लेकर आ रही है, और आपको पता है मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स जो global multi dimensional poverty index है वो यूएनडीपी लेकर आती है। अब यूएनडीपी इसके ऊपर महारत है, तो नीति आयोग ने बोला भाई हम तो निकाल रहे हैं, आप हमारा इसके अंदर हेल्प करें। तो यूएनडीपी प्लस एक और ऑर्गेनाइजेशन है Oxford poverty H human and development, ठीक है, तो human development initiative, Oxford poverty human development initiative, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, plus UNDP plus NITI Aayog national multi dimensional poverty index निकाल रहे हैं। Is this clear, है ना? तो हम देखेंगे अब इसके अंदर क्या हुआ, ये जब निकाला गया है ना, national multi dimensional poverty index निकाला गया किसके द्वारा, NITI Aayog, NITI Aayog in collaboration with what, UNDP and Oxford poverty and human development initiative, इनके द्वारा जब निकाला गया तो हमको ये पता चला कि भाई बिहार जो है वो अत्यंत गरीब स्टेट है हमारे अंदर, ठीक है। अगर हम मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी देखें तो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी बिहार के अंदर बहुत ज़्यादा है, ये हमने देखने को मिली, ठीक है। और केरला के अंदर मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी जो है बहुत कम है, ये हमने देखने को इसके अंदर मिलता है, राइट। तो आप यहाँ पर देखेंगे इसके जो क्राइटेरियाज हैं, अब ये बिल्कुल ध्यान सुनो, this is very very important. जो पहला था यूएनडीपी वाला, जो ग्लोबल वाला था, ये समझो ग्लोबल वाला जो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स था, ठीक है, ग्लोबल और नेशनल समझ में आ रहा है ना, नेशनल नीति आयोग निकाल रहा है, ग्लोबल यूएनडीपी निकाल रहा है, समझ में आ रहा है। और यहाँ पर ये समझो जो नेशनल था उसके ये ये इंडिकेटर्स थे। हेल्थ, हेल्थ के अंदर देखिए nutrition, child mortality and child mortality, ये दो इंडिकेटर थे इसके। एजुकेशन के अंदर देखेंगे तो year of schooling and school attendance, ये दो इंडिकेटर है। लिविंग स्टैंडर्ड के अंदर देखेंगे तो ये छह क्या होंगे, छह ये एक तरह से क्या है इसके इंडिकेटर्स हैं। ये है यूएनडीपी वाले के। अब हमारा नीति आयोग वाले ने इसमें क्या चेंज करा है समझो। नीति आयोग ने यहाँ पर हेल्थ के अंदर तीन इंडिकेटर्स लिए हैं। देखिए यहाँ पर दो इंडिकेटर थे, ये पूछा जाएगा क्वेश्चन, समझें, बहुत इंपॉर्टेंट है। पहली बार हमने क्या करा है, हमने ये जो पॉवर्टी इंडेक्स निकाला है नीति आयोग ने सबसे पहली बार निकाला है, तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। यहाँ पर देखिए दो हैं, न्यूट्रिशन एंड चाइल्ड मॉर्टेलिटी, ठीक है। और यहाँ पर देखेंगे आप तो तीन है, यहाँ पे एंटी नेटल केयर भी हमने ऐड कर लिया है। Is this clear? इसके इधर देखेंगे यूएनडीपी वाला, ये है यूएनडीपी वाला, लिख लो इसको, यूएनडीपी वाला जो ग्लोबल है, दिस इज ग्लोबल वन, ठीक है। और ये है नीति आयोग वाला, नीति आयोग वाला, नीति आयोग, ठीक है। ये है national, national multi dimensional poverty index. Is this clear? तो यहां पर देखो क्या चेंज है, एंटी नेटल केयर भी हमने इसके अंदर डाल दी है, समझ में आ रहा है। और यहां पर देखेंगे आपने बैंक अकाउंट भी इसमें डाल दिए, यहां पर आप देखेंगे bank account will not be there, asset पे खत्म हो गई कहानी, यहाँ पे बैंक अकाउंट भी है, समझ गए। इसको वेटेज दिया गया है वन थर्ड, वन थर्ड का वेटेज इसको दिया गया है, इसको एजुकेशन को वन थर्ड का वेटेज दिया है, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को वन थर्ड का वेटेज दिया है। तो एजुकेशन के अंदर न्यूट्रिशन को वन सिक्स का वेटेज दिया है, जबकि चाइल्ड एडोलसेंट मॉर्टेलिटी और एंटीनेटल केयर को क्या है one by twelve, one by twelve दिया गया। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन से दो नए इंडिकेटर हमने ऐड करे हैं किसके अंदर, national multi dimensional poverty index के अंदर। Is this clear to everyone? अब यहां पर देखो inclusion of two additional indicator that is antenatal care and bank account, this is important. Antenatal care किसके अंदर डाला है, हेल्थ डायमेंशन के अंदर डाला है, और ये बैंक अकाउंट जो डाला है that is in the standard of living, standard of living के अंदर। पहली बार ऐसा हुआ है कि नीति आयोग ने ये रिपोर्ट निकाली है, that's why it is important. Again मैं कह रहा हूँ ये दो दो इंडिकेटर हमने एंटीनेटल केयर और बैंक अकाउंट ये दो हमने नए ऐड करे हैं, right. Is this clear to everyone? जल्दी से बताएं। तो देखो एंटीनेटल केयर का मतलब क्या है, यहां पर देख लेते हैं अपन। A household is deprived if any, any women in the household who has given birth in the 5 year preceding the survey has not received at least 4 antenatal care visit. इनको एंटीनेटल केयर विजिट उन्होंने नहीं करे। अगर मान लीजिए 5 साल के अंदर कोई प्रेगनेंसी हुई है किसी वीमेन के और उसने क्या करा है 4 एंटीनेटल केयर विजिट इसको नहीं कर पाई है ये, तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब वो एंटीनेटल के अंदर डिप्राइव है। Is this clear to everyone?
ये समझ में आया? तो this is known as antenatal care, ये आपको समझ में आता होगा, राइट। अगर हम देखें तो इंडिया के अंदर this indicators, this is very very important कि हमारी जो टोटल पॉपुलेशन है उसके अंदर डिप्राइव्ड वाले इंडिकेटर्स हैं, आप देख सकते हैं न्यूट्रिशन के अंदर 37.6% हम डिप्राइव्ड हैं, मतलब हमारे कंट्री के अंदर 37.6% पर्सन्स जो है वो न्यूट्रिशन के अंदर डिप्राइव्ड है। और इसी तरह से कुकिंग फ्यूल के अंदर देखोगे बहुत हाई है, 58.5% हाई है। तो आपसे ये पूछा जा सकता है सबसे हाईएस्ट डेप्रीवेशन कहाँ है, समझ में आ रहा है ये क्यों मैंने लिखा है सबसे हाईएस्ट डेप्रीवेशन कहाँ है, तो आप बताएंगे साहब सबसे हाईएस्ट डेप्रीवेशन जो है that is 58.5 cooking fuel के अंदर सबसे highest deprivation. Is this clear to everyone? ठीक है Arpita, this is clear Arpita, antenatal care. चलो इसके आगे हम देखेंगे और डेटा जो है, Bihar has the highest proportion of the people of the state's population followed by the Jharkhand and Uttar Pradesh who are multi dimensionally poor. ठीक है, तो बिहार सबसे ज्यादा पुअर है, जैसे मैंने आपको बताया था अप्रोक्सीमेटली 50% जो लोग हैं बिहार के वो मल्टी डायमेंशनली पुअर है। केरला जैसे हमेशा देखते हैं हम, हमेशा की तरह इसने टॉप करा है, register the lowest population poverty levels followed by the Puducherry, Lakshadweep, Goa and Sikkim. इतना आपको, इतना भर तो आपको याद रखना पड़ेगा, राइट। चलिए next is GI certified Bhalia wheat from Gujarat ship to Kenya. ये एट्थ जुलाई की न्यूज है और इसके कारण ये अपने current affairs के अंदर है। तो अभी हमने देखा है कि भाई भालिया जो वीट है वो क्या है, अभी उसको अपने गुजरात से केनिया की तरफ शिफ्ट करा है और श्रीलंका की तरफ डाला है, राइट। तो हम देख रहे हैं ये जीआई सर्टिफाइड है। जीआई मतलब अ, अगर ज्योग्राफिकल इंडिकेशन है इसके अंदर भालिया वीट, अगर आपसे पूछा जाए भालिया क्या है, ठीक है, तो आपको ये तो याद रखना है भला सा कोई वीट है, ठीक है, जिसके अंदर भला वीट क्यों है, क्योंकि वीट के अंदर आप देखेंगे अगर आप जिम से रिलेट करते हैं तो कार्बोहाइड्रेट बहुत ज़्यादा होता है और मना करते हैं कि कार्बोहाइड्रेट होता है वीट के अंदर, इसलिए वीट को नहीं खाना है। पर ये जो भला वीट है, ठीक है, भला हुआ वीट है, है ना, भला वीट है, इसके अंदर क्या है, इसके अंदर प्रोटीन है, हाई प्रोटीन कंटेंट, ये हाई प्रोटीन कंटेंट है, समझ में आ रहा है, इसमें प्रोटीन बहुत ज्यादा है, इसलिए इसको भला बोल रहे हैं कि भाई भला हो तेरा वीट, जिससे कि क्या है हमारी मसल्स भी इसके अंदर बन जाएगी। तो इस तरह से भालिया वीट को आपको याद रखना है, ठीक है, इसको जीआई सर्टिफाइड है भालिया वीट। तो Bhalia wheat variety of the wheat was exported to Kenya and Sri Lanka from the Gujarat, that's why it is in the news. इसको जो सर्टिफिकेट मिला था वो 2011 के अंदर मिला था। हाई प्रोटीन कंटेंट है और सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि इसका जो टेस्ट होता है that is मीठा होता है टेस्ट के अंदर, ठीक है, भला है, भला है मतलब भला का मतलब क्या है कि इसके अंदर प्रोटीन ज़्यादा है इसलिए भला है, राइट। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, इसके अंदर स्वीट टेस्ट है इसका। और तीसरा एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है कि रेन फेड एरिया के अंदर भी, रेन फेड कंडीशन के अंदर जहां पर ज़्यादा पानी नहीं है वहां पर भी उग जाता है, इतना भला है ये। नहीं तो वीट के लिए और राइस के लिए कितना पानी चाहिए आपको पता है, ठीक है।
I hope this is clear. चलें आगे, हम इसके अंदर चलें कि European Space Agency envision mission to Venus, ठीक है। अब ये भी देखिए, ये भी मैंने आपको पढ़ा चुका हूँ, 12 जून का ये न्यूज़ है, ठीक है। मैं पहले ये सब कुछ वो कवर कर रहा हूँ जो मैं आपको पढ़ा चुका हूँ, ठीक है, जिससे कि आपका क्या हो, प्लस कुछ कुछ न्यूज़ मैं डाल देता हूँ, ठीक है, तो जिससे कि आपका क्या होगा, जो इंपॉर्टेंट होगा, इंपॉर्टेंट डायमेंशंस होंगे वो पहले कवर हो जाएंगे, फिर जो current affairs हैं, जो अभी रिसेंट current affairs हैं, उसको अपन बात के अंदर लेंगे, राइट। एनविजन का मतलब क्या है? एनविजन का मतलब, ई का मतलब क्या है? ई का मतलब European Space Agency, European Space Agency. N का मतलब, एन का मतलब है नासा, ठीक है। विजन का मतलब है, विजन का मतलब है वीनस, वी फॉर वीनस। तो ये तीन वर्ड जो है, E N V, European Space Agency, N छोटा है मतलब इसका नासा का रोल इसके अंदर कम है, यूरोपियन स्पेस एजेंसी, नासा और वीनस, ये तीन आपको इसके अंदर समझ में आ रहा है, राइट। तो I hope this is clear. तो एनविजन जो है, एनविजन क्या है? European Space Agency led mission to the planet Venus with contribution from the NASA. NASA के अंदर कॉन्ट्रीब्यूशन, नासा भी कॉन्ट्रीब्यूशन कर रहा है, और वीनस को जानने के लिए, वीनस को जानना चाहते हैं, वीनस को हम इसलिए जानना चाहते हैं क्योंकि वीनस, ऐसा कहा जाता है कि वीनस जो है that is twin, एक ट्विन है, ठीक है, किसका? अर्थ का अगर हम देखें तो अर्थ का इसको ट्विन भी माना जाता है कि it is twin to earth, ठीक है, अर्थ ट्विन के अर्थ का जुड़वा भाई है, because इन दोनों की साइज जो है वो बहुत सिमिलर है, ठीक है, साइज दोनों की सिमिलर है, that's why it is also known as Venus is also known as what, twin, ठीक है। तो अब हम एनविजन को वीनस में क्यों भेज रहे हैं? एनविजन क्या है? एनविजन यूरोपियन स्पेस एजेंसी का है, European Space Agency plus NASA is equals to give you EnVision, ठीक है, ये आपको याद रखना है, European Space Agency plus NASA, ESA plus NASA will give you what, EnVision. EnVision के अंदर वी का मतलब क्या है? वी का मतलब वीनस है। अब इसके प्लेनेट पे जाएंगे, इसके एटमॉस्फेयर जो होंगे, उसके सरफेस जो होंगे, उसको समझेंगे, राइट। हम ये भी देखेंगे इसके अंदर कि कौन कौन सी गैसेज यहाँ पर पाई जा रही हैं, ठीक है, गैसेज देखना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसका सरफेस कंपोजिशन भी देखेंगे, क्या इसका सरफेस कंपोजिशन है, एनविजन के अंदर ये सब चीजें काम करा जाएगा, राइट। तो देखो, it will studies planet's atmosphere and the surface, monitor trace gases in the atmosphere and analyses its what surface composition, की इसकी सरफेस कंपोजिशन क्या है, समझ में आ रहा है। अब वीनस और देखो, वीनस और अर्थ के बीच में सबसे बड़ा डिफरेंस क्या है? इनकी साइज तो सेम है, इसकी भी सेम है साइज, इसकी भी साइज सेम है, बस साइज सेम होने के बाद ज्यादा कुछ इसके अंदर सेम है नहीं। अर्थ क्या करेगी, अर्थ वेस्ट टू ईस्ट घूमेगी तो ये ईस्ट टू वेस्ट घूमेगा, ये याद रखिएगा वीनस के अंदर Venus moves east to west, ठीक है, अपनी एक्सिस पे ईस्ट टू वेस्ट क्या करता है, ये स्पिन करता है ईस्ट टू वेस्ट, ठीक है। दूसरा इंपॉर्टेंट कि अर्थ के पास एक नेचुरल सैटेलाइट है, क्या नाम है उसका नेचुरल सैटेलाइट का, बताएं सभी बच्चे। नेचुरल सैटेलाइट का सर नाम है मून, सर बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, पर वीनस के पास कोई मून नहीं है। Are you getting this one? कोई नेचुरल सैटेलाइट वीनस के पास नहीं है, अर्थ के पास नेचुरल सैटेलाइट है, दोनों की साइज सेम है, पर ये ईस्ट टू वेस्ट घूमेगा तो ये वेस्ट टू ईस्ट घूमेगी, ये दिक्कत है। आप देखेंगे ये इसके अंदर क्या है, इसके अंदर डिफरेंसेस है, राइट।
चले आगे बढ़ते हैं। Venus is the hottest planet, सबसे हॉट प्लेनेट है in the solar system. Mars के बाद वीनस ही आता है, और ये इसलिए है क्योंकि इसका वीनस के ऊपर क्या है, ये वीनस है, जैसे यहाँ पर पूरा का पूरा है ना बादल ही बादल हो रखा है, ठीक है, चारों तरफ बादल बादल हो रखे हैं वीनस के अंदर। तो इसके अंदर जो आ, जो सनरेज आती है वो ट्रैप होकर रह जाती है, ठीक है, ट्रैप होकर रह जाती है तो उसकी गर्मी बढ़ जाती है। तो मार्स के बाद अगर हम देखेंगे वीनस जो है that is what, that is a hottest planet, ये इसको हॉटेस्ट प्लेनेट बना देता है सोलर सिस्टम का because of the heat that is trapped by the thick cloud cover, ठीक है। तो हम देखेंगे वीनस स्पिन्स, जैसे मैंने आपको बताया, on its axis from east to west, right, this is correct. And Venus also does not have a moon and no rings, कोई रिंग भी नहीं है इसकी, ठीक है, सैटर्न की तरह, और इसका ना कोई क्या है, कोई मून भी नहीं है इसका। It is called earth twin because of their similar size, पर इसका साइज अर्थ के साथ सिमिलर है, दैट्स वाई इसको क्या बोलते हैं, अर्थ का ट्विन बोलते हैं। I hope this is clear to everyone. चलिए तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो न्यूज है that is what, ASEAN. ASEAN का कितनी कंट्री का ऑर्गेनाइजेशन कोई मेरे को बताएगा? Association of South East Asian Nations, कितनी कंट्रीज होती हैं आसियान के अंदर? सर हम बताते हैं आपको, दस कंट्री होती हैं सर आसियान के अंदर, राइट। इसकी डिफेंस मिनिस्टर मीटिंग, सर यहाँ पे प्लस भी लगा रखा है, यहाँ आप देखेंगे ध्यान से, हाँ डिफेंस मिनिस्टर मीटिंग प्लस ये अभी ऑर्गेनाइज हुई है, eighth ASEAN defence minister meeting plus. अब ये प्लस क्यों लगा रखा है मैं आपको बताता हूँ, पर आपको इसके पहले ये देखना होगा कि आसियान के अंदर कितने मेंबर्स हैं। आसियान के अंदर टेन मेंबर्स हैं। अगर आप आसियान के अंदर मेंबर्स देखेंगे तो ये टेन मेंबर्स हैं, Myanmar, Cambodia, Indonesia, Brunei, Malaysia, Laos, ठीक है। अगर हम देखेंगे Philippines, Vietnam, Thailand and Singapore, ये दस कंट्री आपको मुंह जबानी याद होनी चाहिए, ठीक है। टेन कंट्रीज आपको मुंह जबानी याद होनी चाहिए, ये कंट्रीज हैं। प्लस ये तो एडीएमएम है ना, ये आसियान नेशंस है, आसियान डिफेंस मिनिस्टर्स मीटिंग तो ये है, बट यहाँ पे प्लस भी लगा रखा है। प्लस का मतलब क्या है, इन आसियान नेशंस के अलावा भी आठ ऐसी कंट्री हैं जिसको ये इसकी डिफेंस मीटिंग के अंदर बुलाता है, आसियान इसको अपनी डिफेंस मीटिंग के अंदर बुलाता है। कौन कौन सी कंट्री साहब? सर ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रेलिया है तो उसके साथ साथ न्यूजीलैंड तो हम याद ही कर लेंगे सर, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड तो पास पास में इनको याद कर लेंगे, ठीक है सर। एक ये याद कर लेते हैं, इंडिया है तो इंडिया और चाइना को याद कर लेंगे हम, राइट। दूसरा क्या है, जापान और साउथ कोरिया के बीच में रिलेशनशिप है तो हम इसको जापान और साउथ कोरिया को भी याद कर सकते हैं। दूसरे सर ये बहुत ही ज़्यादा वर्सेस में आ रखे हैं अभी यूएसए और चाइना, तो ये भी याद हो जाएंगे। यूएसए और सॉरी यूएसए और रशिया वर्सेस में रहते हैं तो ये भी याद रह जाएंगे। USA, Russia, China, India, Japan, South Korea, Australia and New Zealand, ये कपलेट के अंदर आप याद करेंगे तो आपको याद हो जाएगा। ये क्या है, एडीएमएम प्लस। एडीएमएम प्लस का मतलब क्या होता है बताएं? प्लस का मतलब यह है कि इसके साथ साथ एक इन इन जो एडीएमएम है, ठीक है, इसके साथ साथ आठ कंट्री और ले लो, ये है प्लस का मतलब, ये आठ कंट्रीज हैं, ठीक है। तो बिल्कुल ध्यान रखना, एग्जाम के अंदर अगर एडीएमएम आता है तो ये टेन कंट्रीज हैं, ठीक है। एडीएमएम प्लस आ जाता है तो ये पूरी की पूरी एटीन कंट्रीज हो गई, टेन प्लस एट एटीन कंट्रीज हो गई, ये बिल्कुल याद रखिएगा।
ठीक है। तो ADM plus countries include 10 ASEAN nations plus 8 plus countries, ठीक है। 8 प्लस कंट्रीज कौन कौन सी हैं, ये सारी जो कंट्रीज हैं that is 8 plus countries, तो ये इसकी मेंबरशिप है, ये आपको इसके अंदर याद करना है। अब ये चीज स्टार्ट कहाँ से हुई थी, ये जो है ना आसियान नेशन, ये जो 10 नेशंस थे ये बैठकर है ना मीटिंग करते थे, हमेशा ये डिफेंस मीटिंग करते थे, ये बुलाते थे, ये 10 नेशंस आपस में डिफेंस मीटिंग करते थे। अब इन्होंने 2007 के अंदर सोचा, 2007 के अंदर सिंगापुर के अंदर बैठे थे, यहाँ पर सिंगापुर में, ठीक है, और सिंगापुर में बैठकर ही सोच रहे थे कि यार क्यों ना हम और नेशंस को भी बुलाएं, भाई हमारे सब सबका डिफेंस और भी नेशंस का डिफेंस जरूरी है, ठीक है। अगर हम कर लेंगे, मान लीजिए इंडिया को नहीं बुलाते तो बहुत सारे डिफेंस हमारी कमज़ोर पड़ जाएगी, राइट। इसी तरह से ऑस्ट्रेलिया, तो इनको हम अपने ग्रुप में तो नहीं ला सकते, पर हम दूसरा ग्रुप बनाते हैं ADMM plus. 2007 के अंदर ये सोच रहे हैं, और जो पहला ADMM plus हुआ वो 2010 में हुआ। ये सब याद रखने की बातें हैं बच्चों, ठीक है, ये सारी की सारी याद रखने की बात है। और सबसे पहला जो हुआ था, सबसे पहला ADMM plus जो हुआ था, ठीक है, वो हम देखेंगे वो वियतनाम के अंदर हुआ था। वियतनाम क्यों? क्योंकि वियतनाम के अंदर वेट है, ठीक है, भर वजन है, ठीक है, वेट है, ऐसे याद रखना है आपको। तो डिफेंस को तो वो संभाल लेगा, डिफेंस की प्लस मीटिंग को वो संभाल लेगा, इस तरह से आपको याद रखना है। तो आपको ये कुछ फैक्ट्स हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ, जो मैंने अभी आपको बताया। Second ASEAN defence minister meeting ADMM 2007 के अंदर इन्होंने सोचा, सिंगापुर के अंदर इन्होंने कहा कि ADMM plus अपन बनाएंगे, ठीक है। और पहला ADMM plus बना 2010 के अंदर, कहाँ पर? वियतनाम के अंदर। और Brunei is chair of ADMM plus forums in 2021, 2021 के अंदर देखेंगे ब्रुनेई जो है वो उसका चेयरमैन, ठीक है। तो अगर चलो लास्ट में तुम, तुमसे क्वेश्चन पूछूंगा, ध्यान से पढ़ना सब कुछ, लास्ट में थोड़े बहुत क्वेश्चन भी पूछूंगा जिससे तुम्हारा माइंड चलता रहे, right. It is an annual meeting. अब क्या होता है, एनुअल मीटिंग है जिसके अंदर ये टेन एशियन नेशंस होते हैं और 8 डायलॉग पार्टनर्स हैं, ये सब मिलकर क्या करते हैं, मिलकर चर्चा करते हैं कि भाई क्या चल रहा है आजकल डिफेंस के अंदर, ठीक है, और कैसे हम डिफेंस को स्ट्रॉन्ग करें, कैसे आपस के अंदर ट्रस्ट जो है, म्यूचुअल ट्रस्ट और कॉन्फिडेंस बिल्ड करें, ठीक है, इस तरह से ये सब चीजें के ऊपर बात होती है, राइट। चलिए नेक्स्ट is DG सक्षम। डीजी सक्षम का मतलब ये समझो, डीजी का मतलब क्या है, डिजिटल, और सक्षम का मतलब क्या है, सक्षम का मतलब कि आप सक्षम होना, आपकी कैपेबिलिटी जनरेट करना, तो डिजिटल कैपेबिलिटी जनरेट करना है। अब इससे है ना, इसके नाम से ऐसे लग रहा है डीजी सक्षम, ठीक है, ये कोई ऑब्वियसली ये क्या है कि भाई IT ministry की जो होगी वो कोई योजना होगी नहीं, इसके अंदर देखो क्या है, labour ministry, labour ministry plus Microsoft India. Labour ministry ने कहा कि भाई बहुत ज्यादा अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रहा है, तो हमको क्या करना चाहिए, कोई प्रोग्राम चलाना चाहिए, डिजिटल सक्षम प्रोग्राम चलाते हैं, कह तो दिया, पर इनके पास टेक्निकल अंडरस्टैंडिंग नहीं थी। तो टेक्निकल अंडरस्टैंडिंग के लिए कौन, किसको लेकर आया, माइक्रोसॉफ्ट इंडिया को। तो labour ministry plus Microsoft India मिलकर एक डिजी सक्षम नाम का क्या कर रही है, डिजी सक्षम नाम का सक्षम नाम का क्या कर रही है, एक प्लेटफॉर्म बना रही है। और इस प्लेटफॉर्म के अंदर क्या होगा, इस प्लेटफॉर्म के अंदर ये एम्प्लॉयमेंट, ये क्या करेंगी, स्किल्स देंगी, ठीक है, डिजिटल स्किल्स देंगी। बहुत इंपॉर्टेंट जो लैंग्वेजेस होती हैं, जैसे आप जो इंपॉर्टेंट लैंग्वेजेस होती है जैसे एक्सेल हो गई, पाइथन लैंग्वेज हो गई, ठीक है, इनके ऊपर क्या है, जावा हो गई, इन इन लैंग्वेजेस के ऊपर लोगों को क्या करेगी, लोगों को स्किल डेवलप कराएगी और इसके कारण तीन लाख के आसपास का जॉब ये जनरेट करने की कोशिश करेगी। इस तरह से इसका एम है। Is this clear? तो डिजी सक्षम का मतलब क्या है, जो लेबर मिनिस्ट्री है, लेबर मिनिस्ट्री ने कहा कि हमको एम्प्लॉयमेंट बढ़ाना है, तो क्या करें, एक चलो एक स्कीम निकालता है डिजी सक्षम। तो उसने कहा कि पर इसके अंदर हम कैसे, आ, हमको तो पता नहीं कि कौन कौन सी लैंग्वेज है, क्या क्या है। तो उन्होंने माइक्रोसॉफ्ट इंडिया को बुलाया कि तुम्हारे साथ मिलकर हम क्या करेंगे, हम डिजी सक्षम स्टार्ट करेंगे। तो union labour labour ministry and Microsoft India have jointly launched a digital skilled platform that is known as Digi Saksham to enhance youth employability. Youth employability को एनहांस करने के लिए ये स्टार्ट करा है digital skill program to enhance the employability of the youth by imparting digital skills that are required in an increasing technology driven era, right. I hope this is clear. तो यहाँ पे क्या हुआ, फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रेनिंग दी जाएगी, भाई ट्रेनिंग देंगे हम तुमको, तीन लाख यूथ को ट्रेनिंग देंगे। और यहाँ पे प्रायोरिटी उनको दी जाएगी जो कि जॉब सीकर्स हैं। कहाँ पर जॉब सीकर्स हैं, जो कि डिसएडवांटेज कम्युनिटीज़ के हैं। डिसएडवांटेज कम्युनिटीज़ में आपको पता है इंडिया के अंदर S C, S T, O B Cs, women, ये डिसएडवांटेज कम्युनिटीज़ हैं। इन सबको क्या है, इन सबको बुलाया जाएगा और बुलाया जाएगा भाई थोड़ा बहुत तुम पढ़ लिख लो जिससे कि तुमको जॉब मिल जाए, ठीक है। लेबर मिनिस्ट्री कर रही है और माइक्रोसॉफ्ट इंडिया कर रही है। और जॉब बोलेंगे पढ़ लिख ले साहब, क्या पढ़ लिख ले, तो बोले पढ़ने लिखने के भी अच्छी चीज़ हम तुमको पढ़ाएंगे, ठीक है। तो कप कट कॉपी पेस्ट नहीं सिखाएंगे, सिर्फ Excel, Python, Azure language, Java और सिक्योरिटी फंडामेंटल्स, ये आपको क्योंकि इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा है तो ये हम आपको सिखाएंगे। तो फ्री ऑफ कॉस्ट आपको क्या करा जा रहा है, आपको ट्रेनिंग प्रोवाइड की जा रही है। Is this clear to everyone, right? इतना सबको क्लियर है, याद हो रहा है बच्चों? अच्छा, इसी बात पे मेरे को ये बता दो, A D M M plus के अंदर एट कंट्रीज थी, वो बिल्कुल लिख कर दे दो, इनिशियल्स लिख दो सिर्फ, जैसे इंडिया है तो आई लिख दिया, सिर्फ एक ही लाइन में लिख कर देना, अलग अलग मत लिखना, पहले इंडिया लिखो फिर चाइना, नहीं, एक लाइन में सब लिख कर दें, सब बच्चे लिखें। A D M M plus में कौन कौन सी कंट्रीज हैं, पहला क्वेश्चन जल्दी से बताएं। देखो क्लास में ही याद करना है, मेरी क्लास में हमेशा ये याद रखना, आपको क्लास में ही याद करना होता है। मैं आप पे भरोसा नहीं करता कि उसके बाद आप क्लास के बाद जाकर पढ़ेंगे, नहीं, भरोसा ही नहीं है बिल्कुल, तो आपको यहीं पर याद करना है, राइट। बताएं कौन कौन सी कंट्री है, जल्दी से बताएं, सभी बच्चे लिखें, ये ये लिखना है सबको, ऐसा नहीं कि बस देख दें, ठीक है। देखो जैसे जैसे बोल रहे हैं वैसे वैसे चलते जाओगे तो हो जाएगा सर current affairs, ठीक है। नहीं करोगे, दिक्कत करोगे तो फिर आपका ही नुकसान है। कपलेट के अंदर लिखे थे अपन, याद करे थे, याद हो तो आप लोगों को। ऑस्ट्रेलिया के साथ आएगा New Zealand, very good Tasneem, very good Samiksha, Pooja Rao, ऑस्ट्रेलिया के साथ न्यूजीलैंड, चाइना के साथ इंडिया लिख देते हैं अपन, ठीक है, साउथ कोरिया के साथ जापान लिख देते हैं, दोनों पास पास में, और बस सर याद हो गया अमेरिका और रशिया, ऐसे याद करना है, ठीक है। I hope this is clear to everyone, है ना। तो चलिए नेक्स्ट है ईएसी। ईएसी क्या है? ये इकोनॉमिक एडवाइजरी कमेटी है। इकोनॉमिक एडवाइजरी कमेटी किसकी है? प्राइम मिनिस्टर की इकोनॉमिक एडवाइजरी कमेटी है कि प्राइम मिनिस्टर पर्सनली एक कमेटी बना के रखते हैं अपनी, ठीक है, आठ मेंबर्स की कमेटी है, वो उनको बताएगा भाई इकोनॉमिक्स में क्या चल रहा है और क्या आपका एडवाइस, क्या आपको एडवाइस देंगे हम, ठीक है, क्या क्या आपको करना चाहिए। इस तरह से पीएम की एक स्पेशल कमेटी होती है जिसको बोलते हैं इकोनॉमिक एडवाइजरी कमेटी। अभी क्या है, इसके अंदर तीन मेंबर डाल दिए गए हैं, तीन मेंबर डाल दिए गए हैं, अक्टूबर की न्यूज़ है, अट्ठाईस अक्टूबर की न्यूज़ है, तीन मेंबर डाल दिए गए हैं, तो ये न्यूज़ के अंदर आ गया है। तो सबसे पहले हम बताएँ इकोनॉमिक एडवाइजरी कमेटी जो है, ये बताएँ मुझे कि इकोनॉमिक एडवाइजरी कमेटी क्या कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, क्या स्टैट्यूटरी बॉडी है, बोथ तो कैसे होगी, नन, बताएँ कॉन्स्टिट्यूशनल है कि स्टैट्यूटरी है कि दोनों है कि नहीं है, दोनों तो कैसे होगी, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन में है नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशन स्टैट्यूटरी नहीं है, बोथ तो बिल्कुल ही नहीं है, ठीक है, नन तो नहीं है, राइट, नन है, नन के ऊपर राइट लगाएंगे आप, कहेंगे it is non constitutional body, ये इसको कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं लिखा कि इकोनॉमिक एडवाइजरी कमेटी होनी चाहिए, ठीक है, और ना ही ये स्टैट्यूटरी बॉडी है, नॉन स्टैट्यूटरी जो बोल रहे हैं स्टैट्यूटरी बॉडी है सर, नॉन स्टैट्यूटरी बॉडी, ठीक है। इसका काम क्या है, प्राइम मिनिस्टर साहब को समझाना है कि साहब आपको क्योंकि इकोनॉमिक्स का ज्ञान कम है तो हम आपको इकोनॉमिक्स का ज्ञान दे देंगे। तो आठ मेंबर्स का इस तरह का एक पैनल है जो कि जो प्राइम मिनिस्टर को क्या है ये एडवाइस करता है, इकोनॉमिक्स के अंदर एडवाइस करता है। तो recently the government has reconstituted that economic advisory council to the prime minister under the leadership of doctor Bibek Debroy for a period of two years after its terms came to an end in the September 2021, right. तो आप इसके अंदर ये देखेंगे ईएसी क्या है, एक non constitutional non statutory independent body है जो क्या कर रही है, एडवाइस दे रही है economic and the related issue of the government of India specifically to the prime minister. Prime minister को ये एडवाइस देती है, this is known as EAC, right. ये प्राइम मिनिस्टर को एडवाइस देती है कि भाई देखो इन्फ्लेशन के ऊपर क्या करना चाहिए आपको, महंगाई इतनी हो रही है, माइक्रो फाइनेंस के ऊपर कैपिटल अकाउंट जो है, वो सॉरी करंट अकाउंट जो है वो डेफिसिट में जा रहा है, तो उसके लिए क्या करना चाहिए, इंडस्ट्रियल इनपुट कैसे बढ़ाएं अपन, इंडस्ट्रियल आउटपुट कैसे बढ़ाएं, ये सब चीज़ें, एडमिनिस्ट्रेटिव से रिलेटेड, लॉजिस्टिक्स से रिलेटेड, ये सब चीज़ें, बजटिंग से रिलेटेड, ये सारी चीज़ें जो होती है economic advisory council prime minister को एडवाइस करती है इन सभी टॉपिक्स के ऊपर, राइट। चलिए नेक्स्ट is उड़ान 2.0। उड़ान 2.0 स्कीम क्या है ये मैं आपको बताता हूँ। ये है ना एग्रीकल्चर से रिलेटेड है। देखो जैसे मान लो कि नॉर्थ ईस्ट एरिया है, ठीक है, बहुत हिली एरिया है, यहाँ पे ना प्रोडक्शन तो बहुत अच्छा हो रहा है, ठीक है, सब कुछ ऑर्गेनिक मिल रहा है, प्रोडक्शन बहुत अच्छा हो रहा है, ठीक है, वेजिटेबल्स का, एग्रीकल्चर का, बट यहाँ पे मार्केट नहीं मिल पा रहा है। भाई पहाड़ों में कहाँ मार्केट मिलेगा? तो यहाँ से अगर मान लीजिए यहाँ से इसका एग्रीकल्चर उठाकर अपन मार्केट के अंदर लाकर एक्सेस करवा दें तो इन लोगों के मजे हो जाएंगे, एग्रीकल्चर फार्मर्स के। समझ में आ रहा है? क्योंकि भाई ये ट्रकों के अंदर नहीं जा सकते, पहाड़ों में उग रहा है तो कैसे जाएगा ट्रकों के अंदर। तो यहाँ पर सिविल एविएशन मिनिस्टर ने एक स्कीम लॉन्च करी है, that is known as Krishi Udan 2.0। ये क्या करेगी कृषि उड़ान 2.0? क्या है ये? फार्मर को असिस्ट करेगी क्या कि तुम्हारा जो भी एग्रीकल्चर प्रोड्यूस है उसको हम मार्केट दे देते हैं, हम मार्केट तक ले जाते हैं उसको, ठीक है। तुम कहाँ तक पहाड़ों से नीचे उतार के लाओगे, इससे हम एरोप्लेन लाएंगे एक, ठीक है, उसके अंदर तुम डालना हेलीकॉप्टर के अंदर और हम ले जाकर उसको मार्केट के अंदर डाल देंगे। ये हम अपनी तरफ से कर रहे हैं, राइट। इस तरह से क्या है, इस तरह से कृषि उड़ान 2.0 स्कीम स्टार्ट करी है ना। This scheme is a version 2.0 एक वर्जन है, ठीक है। कृषि उड़ान स्कीम पहले ही लॉन्च हो गई थी अगस्त 2020 के अंदर on international and national routes to assist farmers in transporting agriculture product so that it improves their value realisation, ठीक है। और इंपॉर्टेंट ये है कि इसके अंदर पेरिशेबल फूड्स, जो बिल्कुल जैसे टमाटर एक पेरिशेबल फूड है, ठीक है, अगर हम कहें सेब है वो जल्दी खराब हो जाता है, एप्पल पेरिशेबल है, ठीक है, तो इनको जल्दी से जल्दी पहुंचाए। मान लो यहाँ पर पहाड़ पे उगता है टमाटर बहुत सारा, ठीक है, मान लीजिए एप्पल उगता है बहुत सारा, राइट, पर यहाँ तक पहुंचते पहुंचते चार दिन लग जाते हैं, चार दिन में वैसे ही सड़ जाएगा, राइट। इससे बढ़िया है कि भाई विद इन मिनटों के अंदर यहाँ पर पहुंचा दें, ठीक है। तो ये देखो, Krishi Udan 2.0 will focus on transporting perishable food from the hilly areas, north eastern states and tribal areas. Is this clear to everyone? Sir, it is helpful in CDS OT examination. देखो पिछली बार मैंने पढ़ाया था तो सारे एग्जामिनेशन में पूछा गया था ये, ठीक है, तो सबके लिए ये एलिजिबल है, है ना। और जो आपके जो ये पब्लिक ये जो होता है पीएससी एग्जाम्स होते हैं, ठीक है, ये स्टेट लेवल के एग्जामिनेशन होते हैं, उनके लिए भी बहुत हेल्पफुल था बच्चों को, राइट। अब इसके अंदर क्या है कि 53 airports across the country mainly focusing on the north east and the tribal areas, likely to benefits farmers, freight forwarders and air airlines, ठीक है। And opted airports not only provide access to the regional domestic market but also connect them to the international gateway of the country. समझ में आ रहा है, उनका एक उनको कनेक्टिविटी भी मिल जाएगी और उनको एक मार्केट भी मिल जाएगा। That's why it is very very important for this one, right. तो देखो रिसोर्स पूलिंग इसके अंदर करा जा रहा है। रिसोर्स पूलिंग कैसे करा जा रहा है कि बहुत सारी स्कीम्स चल रही थी, मान लीजिए एक मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर स्कीम चला रखी थी, एक मिनिस्ट्री ऑफ ट्रांसपोर्टेशन स्कीम चला रही थी कि, है ना, बहुत सारे लोग स्कीम चला रखे थे, तो सबको मर्ज कर दें एक जगह और कहें कि भाई मार्केट से रिलेटेड जो भी स्कीम थी उनकी रिसोर्स पूलिंग करें, थोड़ा एस्टैब्लिशिंग कन्वर्जेंस मैकेनिज्म, इस तरह से कन्वर्जेंस मैकेनिज्म कर कर, ठीक है। तो this is important, resource pooling इसके अंदर कर रहे हैं, ठीक है। सारे डिपार्टमेंट्स और रेगुलेटरी बॉडी जो हैं उनसे कोलेबोरेशन कर रहे हैं, ठीक है, उनसे कोलेबोरेशन कर रहे हैं और उनके बेसिस पे फिर क्या कर रहे हैं, इन सब चीज़ों को, इस इस स्कीम को उड़ान, कृषि उड़ान 2.0 को लॉन्च कर रहे हैं, राइट। इसके अंदर एक ई कौशल भी है, ई कौशल, ई, ई कुशल, सॉरी, ई कुशल है, Krishi Udan for sustainable holistic agriculture logistic. ये क्या है, ये इंफॉर्मेशन डिसेमिनेशन करने का प्लेटफॉर्म है, मतलब यहाँ से इंफॉर्मेशन मिलेगी सभी स्टेक होल्डर्स को, सारे स्टेक होल्डर्स को यहाँ से क्या करेंगी, किसानों को और जो भी जो भी फ्राइट फॉरवर्डर्स हैं, इन सबको क्या मिलेगी, यहाँ से इंफॉर्मेशन मिलेगी। This is how you have to understand.
ठीक है, I hope this is clear to everyone and this is all about today's class. Thank you so much for listening me. Please share this video widely. देखिए ये जो 1.5 ईयर के current affairs है, मैं पूरी एनर्जी के साथ इसको पढ़ाता हूँ आपको, ठीक है, और पूरे मल्टीपल डायमेंशन के अंदर current affairs कवर करने की कोशिश की जाती है, ठीक है, जिसके अंदर सारे आपके साइंस एंड टेक्नोलॉजी से लेकर Geography से लेकर पॉलिटी, एनवायरनमेंट, सारा ही मैं इसके अंदर कवर करता हूँ। It takes a lot of efforts from my side, right. मैं बहुत ज़्यादा एफर्ट लगाकर इसको कर रहा हूँ। आपका जो काम है, आपकी जो ड्यूटी है वो ये है कि आप इसको शेयर करें वाइडली, ठीक है। ये इतना वाइडली शेयर होना चाहिए कि सेकंड वीडियो अलग जोश से मैं बनाऊँ, ठीक है। लाइक करो उस वीडियो को, सब्सक्राइब करो चैनल को और शेयर इट वाइडली, ठीक है। चलिए, so that's all for today's class. Thank you so much for listening me. Bye bye.